सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप। तो प्यारे बच्चों, आज के स्टूडेंट हम बात करने वाले हैं Class7 hindi का चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नाम है मिठाई वाला। बहुत ही अच्छी कहानी है प्यारे बच्चों, बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, इसमें ये होता है कि एक जो यहाँ पे खिल मिठाई एक आदमी रहता है, वो क्या होता है, वो घूम घूम के सामान को बेचता है, यानी फेरी वाला रहता है, ठीक है। पहले वो प्यारे बच्चों उसी गाँव में आता है, क्या लेकर के, खिलौने लेकर के। दूसरी बार वो उसी गाँव में आता है, क्या लेकर के, मुरली लेकर के, या फिर आप लोग कह सकते हैं बांसुरी लेकर के। तीसरी बार वो आता है मिठाई लेकर के। तो हर बार उसके में एक चीज़ कॉमन रहती है, वो ये कि वो बहुत ही सस्ते दामों पे चीज़ों को देता है। तो प्यारे बच्चों, जब वो पहली बार आता है वहाँ पे खिलौने लेकर के, तो वो कहते जाता है, मतलब पूरे गलियों में नारे लगाते जाता है कि बच्चों को बहलाने वाला, खिलौने वाला। तो ये वही वही कहते कहते पूरे गलियों में घूमता है और वहाँ पे घूम घूम के अपनी सामान को बेचता है प्यारे बच्चों, ठीक है। फिर ये, यही बात सुन करके सभी जो लोग रहते हैं, वो लोग, अ, मतलब कि मतलब जितने भी प्रकार के बच्चे रहते हैं, सभी बच्चे रहते हैं, वो सभी वहाँ पे आ करके उसे मांगने लगते हैं। फिर प्यारे बच्चों, वो सभी लोग क्या करने लगता है, खिलौने देना लगता है। सभी लोग क्या करते हैं, उसका मूल मोल भाव करते हैं। जैसे सबको एक छोटा बच्चा पूछता है कि इसका दाम क्या है और इसका और इसका, तो सभी का दाम वे लोग पूछ पूछ के मोल भाव कर करके अच्छे से अच्छे खिलौने लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, वे जो था, मतलब जो यहाँ पे खिलौने वाला था, वो बच्चों की अंगुलियों से क्या करता है, मतलब नन्ही नन्ही अंगुलियों से वहाँ पे खिलौने, खिलौने दे करके पैसे लेता था, ठीक प्यारे बच्चों। इसके बाद वो फिर वही गा गा कर आगे बढ़ते चला जाता था और इसी प्रकार से वो क्या करता प्यारे बच्चों, अपनी सामान को बेचता था। एक बार प्यारे बच्चों क्या होता है कि वो, अ, एम, यहाँ जो चुन्नू और मुन्नू रहते हैं, ये लोग किसके लड़के रहते हैं, राय विजय बहादुर के, ठीक है। तो ये लोग भी एक दिन खिलौने लाते हैं, ठीक है। फिर वे लोग क्या होते हैं कि अपने में खिलौने का कंपैरिजन करते हैं कि ये कहता है मेला घोड़ा कैसा सुंदर है, यानी कि इसका घोड़ा कैसा सुंदर है। और उसके बाद ये कहता है और देखो मेला कैसा सुंदर है, और ये कहता है देखो मेरा कैसा सुंदर है, ठीक प्यारे बच्चों। तो बच्चे भी जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो एकदम मगन होते हैं और वे अलग-अलग प्रकार की चीज़ें यहाँ पे करते हैं, ठीक है। वे उसके बाद जब कंपैरिजन कर लेते हैं, फिर इसके बाद ये पूछते हैं, मतलब कि जो मुन्नू बोलता है, नहीं कोई पूछता है, रुकिए यहाँ प्यारे बच्चों, इन्हें देख करके इनकी जो मम्मी रहती हैं, जो माँ रहती हैं रोहिणी, वो इनसे पूछती हैं कि ये खिलौने तुम्हें कि-, किसने दिया है, तो ये कहते हैं खिलौने वाला दिया है। पूछती हैं कितने पैसे में, तो ये कहती हैं सिर्फ दो पैसे में, यानी कि ये जो दोनों लोग रहते हैं ये कहते हैं दो पैसे में खिलौने वाला ने खिलौने वाला दिया है। तो ये इनकी मम्मी आश्चर्यचकित हो जाती है, सिर्फ दो पैसे में इतने अच्छे अच्छे खिलौने, ये तो हो ही नहीं सकता, अब उसका क्या बचा होगा।
दे कैसे गया वो, चलो कोई बात नहीं, दे गया तो दे गया। तो उसके बाद ये कुछ दिनों बाद भूल जाते हैं। फिर उसके बाद गांव में शोर होता है कि अरे एक मुरली वाला आया है, बहुत अच्छा मुरली बजाता है, अरे एक मुरली वाला आया बहुत अच्छा मुरली बजाता है। तो इसे सुन करके सभी लोग उसे देखने के लिए क्या हो जाते हैं, आतुर हो जाते हैं। फिर उसके बाद वो भी आता है तो वो कहता है, जैसे कि यहाँ पे है भाई वाह मुरली बजाने में वो एकदम उस्ताद, यानी कि वो मुरली बजाने में एकदम मस्त है, बहुत ही अच्छी मुरली बजा लेता है। और उसके बाद प्यारे बच्चों वो क्या करता है, बच्चों को मुरलियाँ देता है, वो भी सिर्फ कितने में, दो दो पैसे में। तो वो दो दो पैसे में खिलौने भी देता था, दो दो पैसे में क्या करता है यहाँ पे प्यारे बच्चों मुरलियाँ भी देता है। तो इसे देख के सभी लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि कैसा मिठाई वाला, कैसा मुरली वाला, उसी पैसे ही क्या बचते होंगे। फिर भी वो क्या करता है, सभी को देता है। और उसके बाद प्यारे बच्चों सभी बच्चे उसे रंग बिरंगी मुरलियाँ देते थे और वो सभी बच्चों को देखता था, उन्हीं के साथ मतलब कि अपने मन को संतोष एक तरह से देता था। अभी हम लोग इसकी हिस्ट्री पढ़ेंगे कि ये आ, मतलब कि ऐसा कब करने लगा, कैसे करने लगा, मतलब इसके मन में कैसे आया कि चलो हम लोग ये बेचा जाए, ठीक है। तो पहले ये बहुत अमीर था पर गरीब हो जाता है बेचारा, वो कैसे होता है वो अभी सब हम देखेंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे ये मुरलियाँ बेचने लगता है। तो जो चुन्नू और मुन्नू के पापा होते हैं, मतलब कि यहाँ पे जो रोहिणी होती है, उ, उ, मतलब कि उनकी मम्मी चुन्नू और मुन्नू की, उन्हें अंदाज़ा ये लग जाता है कि लगता है ये वही तो नहीं जो अगली बार दे रहा था। फिर उसके बाद ये जब उसकी आवाज़ सुनती है तो इन्हें कुछ कुछ ऐसा लग जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद ये क्या करती है, ये इसके पापा से कहती है जाइए थोड़ा लेते आइए, चुन्नू और मुन्नू अभी पार्क में खेलने गए हैं, तब तक थोड़ा सा लेते आइए। क्या लेते आइए, मुरली लेते आइए। किससे कहती हैं, इन चुन्नू मुन्नू के पापा से कहती हैं, ठीक। तो फिर प्यारे बच्चों वो लोग जा वो जाते हैं और उसे मोल भाव करने लगते हैं और उसे और सस्ता करने को कहते हैं। पर ये जो रहता है ये कहता है कि नहीं, इससे सस्ता नहीं हो पाएगा, मुझे दो पैसे में पड़ी है और मैं दो पैसे में देता भी हूँ, ठीक है प्यारे बच्चों। इसे सुन करके वो अंत में मोल भाव करके उसे ले आते हैं घर पे। फिर प्यारे बच्चों कुछ कुछ दिनों तक ऐसा ही चलता रहा, फिर वो गायब हो जाता है। फिर कुछ दिनों बाद आता है क्या लेकर के, मिठाई लेकर के। तब उसकी उनकी जो मम्मी होती हैं वो इस बात की बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित हो जाती हैं कि ये क्या करता है, इसके बारे में जानने के लिए वो बहुत ज़्यादा उत्सुक हो जाती हैं। फिर उसके बाद वो अपनी दादी माँ से कह के उसे अपने घर में बुलवाती हैं। उसके बाद उससे क्या करती हैं, बातें करती हैं। वो पूछती हैं कि तुम कौन हो और कहाँ से आए हो। अब की बार वो प्यारे बच्चों मिठाइयाँ भी सिर्फ दो ही दो ही पैसे में दे रहा था, ठीक है। क्यों? क्योंकि दो पैसे में उसे अच्छा सा मतलब कि प्रॉफिट नहीं होता था, दो पैसे में उसकी वो चीज़ पड़ी थी। मतलब कि प्यारे बच्चों फेरी वाले क्या करते हैं, एक कपड़ा मान लीजिए एक कपड़ा है, ठीक, उसी यदि फेरी वालों को बेचना है पचास रुपये हम खरीदेंगे तो सेवेंटी फाइव रुपये हम बेचेंगे, जो उनका प्रॉफिट होगा वो उसे रख लेते हैं मान लीजिए। तो लेकिन ये क्या करता था, ये उसे दो पैसे में खरीदता था और दो पैसे में बेच भी देता था, इसका कोई भी प्रॉफिट होने वाला नहीं था। ठीक प्यारे बच्चों, तो इसकी दादी माँ इससे मोल भाव करती है। इसके बाद ये जो रहती है, ये रोहिणी जो रहती है इनकी मम्मी, ये कहती है जी दादी माँ रहने दीजिए, उसके भाव नहीं पड़ा होगा। ठीक प्यारे बच्चों, इसके बाद फिर ये इसे पूछती हैं तो इन्हें पता चलता है पूछने पे, मतलब बातचीत करने पे, कि ये जो था ये पहले बहुत अमीर था। ठीक है, फिर इसके बाद क्या होता है कि आ, मतलब कि इसकी जो सारी भी धन दौलत थी वो एक बार गायब हो जाती है। मतलब कि ये नहीं स्पष्ट बताता है कि कैसे ये गायब हो जाती है। ये कहता है कि मतलब कि ये अब गरीब हो जाता है, इसके जो माता मतलब कि इसकी जो मम्मी थी और इसके भी छोटे छोटे दो बच्चे थे, लेकिन वे सभी अब क्या हो गए हैं, वे सभी अब गरीबी की छाया में पल रहे हैं और वे सभी अब पता नहीं कहाँ है, मुझे नहीं पता। मतलब ये कहता मिठाई वाला, वो सभी अभी पता नहीं कहाँ है, ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जहाँ कहीं भी होंगे इन्हीं बच्चों की तरह खेलते होंगे, इसीलिए जब मैं इन बच्चों को देता हूँ सामान तो मुझे उनकी याद आती है। ठीक प्यारे बच्चों, तो ये सब कह करके इसकी आंखों में आंसू आ जाता है अपनी पूरी बातें बता करके। ठीक है, फिर इसके बाद कहानी ख़त्म हो जाती है। तो बस यही था आप लोग चैप्टर, तो कितनी अच्छी कहानी थी, ठीक है ना। सो मुझे उम्मीद आप लोग कहानी जरूर अच्छी लगी होगी। प्यारे बच्चों, यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, बिल्कुल ही फ्री है, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट लगने वाला नहीं है, कुछ भी नहीं लगेगा, सब्सक्राइब कर दीजिए। अब जब कोई आपकी मदद कर रहा है तो आप भी सब्सक्राइब कर ही सकते हैं, फ्री ही तो है, कहाँ आपका कोई पैसा लग रहा है, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर दी होंगी, यदि नहीं किया तो कर दीजिए। और डिस्क्रिप्शन प्यारे बच्चों एक लिंक दिया गया है, आप लोग वहाँ पर जाके सभी चैप्टर की समरी देख सकते हैं, ठीक है। तो जाइए, इंतजार देर किस बात की, फटाफट से जाइए। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।